नमस्कार, मैं Diksha Benipuri आपका स्वागत करती हूँ IMS TODAY में। और आज हमारे साथ मौजूद है ALOK VERMA जी, जो कि एक SENIOR JOURNALIST है, जिन्होंने तमाम चैनल्स जैसे रिपब्लिक भारत, Samachar plus और न्यूज़ 18 में एज ए रिपोर्टर काम किया है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you.
Sir, as a crime reporter हमें किस तरह की सावधानी बरतनी बहुत ज़रूरी है?
देखिए, मैं कहूँगा कि एज क्राइम रिपोर्टर आपको एक ही चीज़ की सावधानी बरतनी चाहिए कि ऐसी खबर दिखाएँ, ऐसी सूचनाएँ दिखाएँ जिससे समाज को लाभ हो। ऐसी सूचनाएँ और ऐसी खबरें या ऐसे मिस इन्फॉर्मेशन न दिखाएँ जिससे किसी को नुकसान होता हो या मिसगाइड होता हो।
और सर, एज अ जर्नलिस्ट हमें अप, हम अपने सोर्सेज को कैसे डेवलप करें?
देखिए, सबसे बढ़िया मौका क्या होता है आपको स्पॉट पे जाना। स्पॉट पे जब आप जाते हैं और जब आप अच्छे से बात करते हैं, जो भी जो भी जिस तरह का भी स्पॉट आप कवर कर रहे हो, चाहे वो मर्डर का हो, चाहे वो राइट का हो, चाहे वो बम ब्लास्ट का हो, चाहे वो रॉबरी का हो, जब आप स्पॉट पे जाते हैं तो बहुत लोग आपको मिलते हैं, विक्टिम भी मिलते हैं, अड़ोस पड़ोस के लोग भी मिलते हैं और विक्टिम के रिश्तेदार भी मिलते हैं, पुलिस ऑफिसर्स भी मिलते हैं, जांच अधिकारी भी मिलते हैं और भी बहुत तरीके से मीडिया के लोग भी मिलते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है, जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, मुझे ऐसा लगता है कि आपका अल्टीमेटली आपका जो व्यवहार है वही आपके सोर्स को डेवलप करता है और आप जिनसे मिल रहे हैं उनके साथ आप ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ खबर के लिए ही बात करें, आपको अक्सर बात करते रहना चाहिए, गाहे बगाहे गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग। आजकल व्हाट्सएप भी है, सोशल मीडिया भी है, उस तरीके से जुड़ना चाहिए और उनके सुख दुख में शामिल होना चाहिए। एक बात आ, मैं जो कहना चाहूँगा वो सबसे इम्पॉर्टेंट मुझे लगता है कि जर्नलिज्म में, न केवल क्राइम रिपोर्टिंग में बल्कि होल जर्नलिज्म में ध्यान रखना चाहिए कि सोर्स से बड़ा कोई नहीं। सोर्स के का सुख दुख मेरा सुख दुख है, सोर्स की सेविंग मेरा बचाव है, यानी सोर्स को मैं बचाता हूँ तो मैं खुद भी बचूंगा और सोर्स पर मैं भरोसा करता हूँ, लेकिन भरोसा करने से पहले आपको चेक जरूर कर लेना चाहिए कि सोर्स भरोसे काबिल है भी या नहीं है। तो भरोसा करना हो और भरोसा करने के बाद जब आप भरोसा कर लेते हैं तो सोर्स पर आप पूरी तरह से भरोसा कीजिए, उसके सुख दुख में आपको साथ रहना चाहिए, उसका बचाव आपका बचाव है।
और सर, आप हमारे स्टूडेंट्स को क्या सलाह देना चाहेंगे जो क्राइम रिपोर्टिंग या फिर रिपोर्टिंग के फील्ड में आगे जाना चाहते हैं?
देखिए, मैं आज के किसी भी स्टूडेंट को जो जर्नलिज्म की तरफ आना चाहता है, खासकर क्राइम में तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि क्राइम बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है और क्राइम से दुनिया का और समाज का, मोहल्ले का, घर का, परिवार का हर एक आदमी जुड़ा होता है। इसलिए क्राइम की रिपोर्टिंग करते समय एक चीज़ की ज़रूर सावधानी बरतनी चाहिए कि हमारे आँख नाक कान खुले रहें।
इसके दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा ये होगा कि आपको इन्फॉर्मेशन सही मिलेगी। आँख ना कान खुले खुला रखेंगे जब आप जब आप स्पॉट पे जाएंगे तो आपको लगेगा जो भी वहाँ चीज़ें दिख रही हैं, जो दिख रही हैं उसकी आप रिपोर्टिंग कर पाएंगे। और कई बार ऐसा होगा कि वहाँ जो स्पॉट पे आपने देखा वो किसी और ने नहीं देखा होता है और आपकी वो एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग हो जाती है या एक्सक्लूसिव न्यूज बन जाती है। दूसरी चीज़ ये कि कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन जल्दबाजी के होड़ में ना डालें जिससे कि समाज को कोई नुकसान हो जाए, खासकर एक्सीडेंट, राइट या किसी सेंसिटिव क्राइम के की रिपोर्टिंग जब हम कर रहे होते हैं या किसी भी सेंसिटिव इशू पर जब हम रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं तो हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन से बचना चाहिए जो जिसका कोई अधिकृत पुष्टि ना हो। आजकल बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया का ज़माना है, इसलिए ये भी कोशिश करना चाहिए कि अगर सोशल मीडिया के थ्रू भी हमारे पास खबर आई है या कोई इन्फॉर्मेशन आई है तो उस इन्फॉर्मेशन को हम लोग क्रॉस चेक कर लें। इसलिए मैंने पहले आपको बताया कि सोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। सोर्स भरोसे के काबिल हो, सोर्स पर भरोसा हो और सोर्स का बचाव हो।
और सर, क्राइम रिपोर्टिंग के फील्ड में हमें किस तरीके के चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, हम उसे ओवरकम कैसे करें, मतलब हम साहसी कैसे बने कि हम इस फील्ड में जाएं और बिना डरे काम करें?
साहसी बनाया नहीं जाता, साहसी होता है आदमी, और साहसी होने होने पर ही आप क्राइम रिपोर्टिंग में जा सकते हैं, ये भी तय है। नहीं तो अगर आपको क्राइम रिपोर्टिंग मिल भी गया, आपने क्राइम रिपोर्टिंग शुरू भी कर दी, तो दो चार दिन क्राइम रिपोर्टिंग करेंगे और उसके बाद आपका मन थक जाएगा, क्योंकि इसमें थैंकलेस जॉब है एक तरीके से, जैसे पुलिस वालों की होती है उसी तरह की क्राइम रिपोर्टरों की भी जॉब होती है। वो हमेशा आप सोचेंगे, हमेशा आप देखेंगे कि आपको हो सकता है कि आपके काम की क्रेडिट ना मिले और उससे आप निराश हो सकते हैं, लेकिन साहस की ज़रूरत है। आपको ये समझना पड़ेगा कि आप समाज के लिए, दुनिया के लिए, देश के लिए और अपने परिवार के लिए सबसे बड़ा काम कर रहे हैं, इसलिए साहस तो आपका सबसे पहला हथियार होना चाहिए। साहस, सतर्कता और सावधानी, यही क्राइम रिपोर्टर के तीन शब्द के फार्मूले होते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। कैमरामैन Ujjawal Anand के साथ मैं Diksha Benipuri, IMS today.